Good morning to all of you. आज हम लोग देखेंगे F5, जो कि आपका F5 हो जाता है डीएलएड फर्स्ट ईयर वालों के लिए। F5 में आज हम लोग देखेंगे यूनिट वन, जो कि आपका यूनिट वन होता है भाषा की समझ तथा आरंभिक भाषा, जिसके अंतर्गत आज का जो हमारा टॉपिक होगा उस टॉपिक का नाम हो जाता है भाषा का अर्थ, परिभाषा तथा प्रकृति, जो कि हमारा लेक्चर संख्या क्या हो जाएगा one. So my dear student, जैसे कि मैंने आपको अब कक्षा में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि भाषा क्या होता है, भाषा का अर्थ, भाषा की परिभाषा के बारे में, तो मैं फिर से आपको यह परीक्षा की नज़र, परीक्षा की दृष्टि से मैं आपको फिर से भाषा के बारे में फिर से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि भाषा क्या है, भाषा का अर्थ क्या है और भाषा की प्रकृति के बारे में। तो चलिए हम चालू करते हैं भाषा के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम कहते हैं, अगर आपकी परीक्षा में आती है कि भाषा क्या है, भाषा का अर्थ, भाषा की प्रकृति को बताएं, तो आपका ये होता है कि देखिए भाषा, देखिए हम लोग जानते हैं कि इस संसार में बहुत जो भी सजीव वस्तु है, जो भी प्राणी है, वो सब अपने मन के विचारों को दूसरों के सामने आदान प्रदान करने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, भाषा का प्रयोग करते हैं। यानी कि भाषा ही वो माध्यम है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने मन की भावनाओं को एक दूसरे के साथ या एक दूसरे के सामने आदान प्रदान करते हैं। तो यानी कि देखिए बिना भाषा का हमारा जीवन क्या है, एक मृत पशु के समान है। कैसे? ठीक उसी प्रकार जैसे कि देखिए हम लाख कितना भी सुंदर रहे, लेकिन हमारे शरीर से जब आत्मा निकल जाती है तो क्या हो जाती है, हमारा शरीर क्या हो जाता है, मृत हो जाता है। तो उसी प्रकार हम लाख कुछ भी हो, लेकिन हमें अगर भाषा की जानकारी ना हो, यानी कि लैंग्वेज की जानकारी ना होती है, तो उस स्थिति में हम क्या हो जाता है, मृत पशु के समान होते हैं। कैसे होते हैं? तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पर हम लोग देखते हैं कि मान लीजिए कि जब हमें भाषा की जानकारी ही नहीं होगी तो अगर हम अपनी भावनाओं को कैसे दूसरों के सामने व्यक्त करेंगे, और अगर अपनी भावनाओं को दूसरों के सामने व्यक्त नहीं कर सकते तो लोग हमारे क्या करते हैं, हमारी बातों को नहीं समझ सकेंगे, और जब वो हमारी बातों को नहीं समझ सकेंगे तो उस स्थिति में क्या हो जाएगा, हम एक मृत पशु के समान होते हैं, हो जाएंगे। तो अब हमारा ये आ जाता है कि भाषा के अर्थ के बारे में। तो चलिए भाषा के अर्थ के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। तो जैसे कि my dear student, मैंने आपको कक्षा में बता चुका हूँ भाषा के बारे में, फिर से मैं आपको बताता हूँ। देखिए भाषा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के भाष धातु से हुआ है, यानी कि भाषा की उत्पत्ति संस्कृत के भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ बोलना, समझना, पढ़ना, लिखना इत्यादि होता है। यानी कि कहता है कि जब हम अपने मन के विचारों को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं तथा दूसरे के विचारों को सुनते समझते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, भाषा कहलाता है। तो यानी कि भाषा वह माध्यम है, यानी कि एक माध्यम है एक दूसरे तक अपनी संवाद को पहुंचाने का, चाहे वो लिख कर, चाहे वो बोल कर, चाहे वो पढ़ कर। तो ये हो जाता है आपका भाषा का अर्थ। अगर भाषा की परिभाषा के बारे में बात करते हैं तो हमारे बहुत से विद्वानों ने भाषा को निम्न प्रकार से परिभाषित किया है, जिसके अंतर्गत पहला अगर हम बात करते हैं आचार्य डांडी के अनुसार। आचार्य डांडी क्या करते हैं कि जब तीनों लोग में अंधकारमय छा जाता है तब भाषा ही क्या बनता है, ज्योति बनकर आता है। यानी कि जब आप चारों तरफ से अगर आप निराश अपने आप को मान लेते हैं, अगर आपको लैंग्वेज की जानकारी है तो आपका निराशजनक क्या हो जाता है, खत्म हो जाती है। प्रोफेसर पी डी गुप्ता के अनुसार, प्रोफेसर पी डी गुने के अनुसार क्या कहता है, भाषा हमारे विचार मनोभाव के उन चीज़ों का पूर्ण योग है जिनके द्वारा हम अपने बाह्य विचार प्रकट किया करते हैं और इच्छा अनुसार विचारों एवं भावों को एक बार प्रकट करके अपनी पुनरावृत्ति कर सकते हैं। तो ये हो जाता है प्रोफेसर पी डी के अनुसार। उसके बाद से कहता है द्वारिका प्रसाद सक्सेना के अनुसार। तो द्वारिका प्रसाद सक्सेना क्या कहते हैं, भाषा को परिभाषा किस प्रकार से करते हैं परिभाषित? तो द्वारिका प्रसाद सक्सेना जी कहते हैं कि भाषा मुख से उच्चारित उस परंपरागत सायन एवं व्यक्त ध्वनि संकेत की व्यक्ति से को कहते हैं। यानी कि देखिए ये कहते हैं डॉक्टर सक्सेना कहते हैं, द्वारिका प्रसाद सक्सेना जी कहते हैं कि भाषा जो हो गया उच्चारित, यानी कि बोलकर जब हम अपने विचार को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं, यानी कि ध्वनि के द्वारा वो हमारा क्या कहलाता है, भाषा कहलाता है। सो my dear student, ये हमारा था भाषा का क्या परिभाषा। अब हम बात करते हैं भाषा के माध्यम के बारे में। तो देखिए हम सभी जानते हैं कि भाषा के मुख्यतः तीन माध्यम होते हैं, लिखित, मौखिक और सांकेतिक। यानी लिखित मतलब लिख कर, मौखिक मतलब बोल कर, सांकेतिक मतलब इशारा के द्वारा। यानी कि जब हम अपने मन के विचारों को लिख कर दूसरों के सामने प्रकट करते हैं तो हमारा क्या कहलाता है, लिखित कहलाता है। जब हम अपने मन के विचारों को दूसरों के सामने बोल कर प्रकट करते हैं तो हमारा क्या कहलाता है, मौखिक कहलाता है। और इसी का तीसरा रूप होता है सांकेतिक, यानी कि जब हम अपने विचारों को इशारों के द्वारा दूसरों के सामने प्रस्तुत करते हैं तो हमारा क्या कहलाता है, सांकेतिक कहलाता है। तो ये हो जाता है भाषा का माध्यम, यानी कि तीन माध्यम होता है, लिखित, मौखिक और सांकेतिक। अब हम लोग बात करते हैं भाषा का स्तर। तो देखिए भाषा का मुख्यतः चार स्तर होते हैं, जिसके अंतर्गत पहला आता है मातृभाषा, दूसरा आता है क्षेत्रीय भाषा, तीसरा आता है राष्ट्रीय भाषा और चौथा आता है अंतर्राष्ट्रीय भाषा। तो देखिए मातृभाषा क्या कहलाता है, वह भाषा जो बच्चे जन्म के बाद अपनी माँ से सीखते हैं वो उनका क्या कहलाता है, मातृभाषा कहलाता है।
उसके बाद आता है क्षेत्रीय भाषा की बात करते हैं। तो वह भाषा जो किसी क्षेत्र में बोला जाता है वह क्षेत्रीय भाषा कहलाता है। यानी कि किसी विशेष क्षेत्र के अंतर्गत बोले जाने वाली भाषा को हम लोग क्षेत्र या क्षेत्रीय भाषा कहते हैं। तो यानी कि क्षेत्रीय भाषा एक क्षेत्र के अंतर्गत ही बोला जाता है। जब जैसे जैसे आप, अब जैसे कि मान लीजिए आप पटना जाते हैं तो वहाँ की आप भोजपुरी देखो तो कुछ और होती है। अगर आप दरभंगा साइड में जाते हो तो वहाँ पर आप मैथिली देखो। अगर आप क्या कहा जाता है, अगर हम लोग की तरफ देखते हैं तो इधर की भोजपुरी, यानी कि चारों तरफ की क्या हो जाती है, भा-, जो भाषा होती है क्या होती है, चेंज होती है। तो ये जो एक क्षेत्र के अंतर्गत जिस भाषा को बोली जाती है वह क्षेत्रीय भाषा कहलाती है। उसके बाद आपको आता है राष्ट्रीय भाषा। वह भाषा जिसके द्वारा हमारा कानून व्यवस्था न्याय चलाया जाता है राष्ट्रीय भाषा कहलाता है। यानी कि वह भाषा जो संविधान के द्वारा पारित किया गया और जिसके द्वारा हमारा कानून न्याय व्यवस्था चलाया जाता है हमारा राष्ट्रीय भाषा कहलाता है। तो जैसे हमारा राष्ट्रीय भाषा क्या है, हिंदी है। अब आते हैं उसके बाद से अंतर्राष्ट्रीय भाषा। तो अंतर्राष्ट्रीय भाषा क्या कहलाता है, यानी कि वह भाषा जो पूरे वर्ल्ड में लोग, पूरे विश्व में लोग एक साथ बोलते हैं, ठीक है, जिसके द्वारा व्यक्ति का क्या हो जाता है, सारा कार्य कार्य संपन्न होता है, वह क्या कहलाता है, अंतर्राष्ट्रीय भाषा कहलाता है। तो अब तक हम लोगों ने देखा भाषा की स्तर के बारे में। अब देखते हैं भाषा की प्रकृति के बारे में। तो देखिए भाषा की प्रकृति के अंतर्गत हम लोग छह बातों को मुख्य रूप से देखेंगे। नंबर वन आता है भाषा पैतृक संपत्ति है। जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी क्लास में बता चुका हूँ किस प्रकार से है, फिर भी मैं आपको यहाँ पर डिस्क्राइब कर कर बताऊँगा। दूसरा कहता है भाषा अर्जित संपत्ति है। तीसरा कहता है भाषा सामाजिक वस्तु है। चौथा कहता है भाषा परंपरा है, व्यक्ति उसका अर्जन कर सकता है, उत्पन्न नहीं। पांचवा कहता है भाषा का अर्जन अनुकरण द्वारा ही होता है। और छठा कहता है भाषा क्या होता है, परिवर्तनशील होता है। तो यहाँ पर कहता है भाषा पैतृक संपत्ति के अंतर्गत। तो यहाँ पर कहता है कि चूंकि हम सभी यह जानते हैं कि भाषा पैतृक संपत्ति है, लेकिन कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि जब एक बच्चे का जन्म उसके स्थान पर होता है, लेकिन बाद में वो बच्चे का पालन पोषण क्या हो जाता है, कहीं और होता है। यानी कि जब जन्म होने के बाद से वो दस साल के बाद से वो कहीं और चला जाता है, तो उस स्थिति में क्या हो जाता है, वह वहाँ का भाषा को क्या लगता है, सीख लेता है और अपनी पैतृक भाषा को क्या करता है, वो भूल जाता है। और फिर जब वो अपने पिता से मिलता है तो वो फिर अपने पहले वाले भाषा में क्या करता है, बात करता है, तो वह हो जाता है, क्या होता है, उसकी पैतृक भाषा कहलाता है। दूसरा कहता है भाषा अर्जित संपत्ति। अर्जित मतलब क्या करते हैं हम लोग, ग्रहण करते हैं, यानी कि वातावरण के अनुसार, यानी कि जिस भाषा को वातावरण के द्वारा अर्जित किया जाता है वह कहलाता है अर्जित भाषा। तीसरा कहता है भाषा सामाजिक वस्तु है, यानी कि जो भाषा समाज में बोला जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सामाजिक भाषा कहते हैं। चौथा कहता है भाषा परंपरा है, उसका अर्जन करता है लेकिन उत्पन्न नहीं। देखिए हम लोग भाषा एक परंपरा है, यानी कि सदियों से जो चीज़ हम लोग सीखते आ रहे हैं, जो चलता आ रहा है हमारे परंपरा, हमारे रीति के अंतर्गत, उस चीज़ को हम लोग क्या करते हैं, सीखते हैं, उत्पन्न नहीं करते हैं। ठीक उसी प्रकार भाषा क्या है, जिस चीज़ को हम लोग सीखते हैं सिर्फ, चाहे बोल कर सुन सुन कर हम लोग क्या करते हैं, सीखते हैं। तो हम लोग भाषा को सिर्फ अर्जित करते हैं, अर्जित मतलब सीखते हैं, ना कि उसको उत्पन्न करते हैं। उसके बाद से आपका आता है भाषा परिवर्तनशील है। तो भाषा परिवर्तनशील के अंतर्गत हम लोग क्या होता है, देखिए परिवर्तनशील के अंतर्गत जैसे कि हम लोग जिस क्षेत्र में जाते हैं, जो भी क्षेत्र में हम लोग रहते हैं, जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते हैं उस क्षेत्र के अंतर्गत क्या होता है, सबका अलग अलग अपना भाषा होता है। तो यानी कि अगर हम चाहेंगे कि अगर हम इंडिया में, अब इंडिया में आए तो अगर हम हिंदी बोलते हैं तो ये हमारे लिए नॉर्मल चीज़ होता है। लेकिन अगर हम लोग यहाँ से अगर चले जाते हैं विदेश में, किसी दूसरे कंट्री में जाते हैं, अब वहाँ पर हिंदी बोलेंगे तो क्या होगा, वहाँ पर लोग नहीं समझेगा। तो उस स्थिति में क्या हो जाता है, हमको वहाँ पर अपनी भाषा को छोड़कर उसकी भाषा को सीखने का पड़ता है। या फिर जब हम, या फिर हमको क्या होता है, अगर हम उसकी भाषा को ऑलरेडी सीखें तो क्या होता है, मुझे उस स्थिति में अपनी भाषा को न बोलकर उसकी भाषा को क्या करना पड़ता है, बोलना पड़ता है। इस प्रकार क्या हो जाता है, भाषा परिवर्तित हो जाता है। यानी कि आपका मुख वही रहता है, सिर्फ आपका उच्चारण दोष, उच्चारण जो हो जाता है वो क्या हो जाता है, दूसरा हो जाता है। यानी कि आपका ध्वनि भी वही रहेगा, लेकिन आपका बोलने का तरीका क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। तो इस प्रकार क्या हो जाता है, भाषा एक परिवर्तनशील होता है। नेक्स्ट हम लोग क्या कहते हैं, तो यहाँ पर अगर देखिए, अगर हम लोग अब नेक्स्ट की अगर बात करते हैं तो अगर पैतृक के अंतर्गत, जैसे कि मैंने बताया प्रकृति के अंतर्गत, यानी कि समय के अकॉर्डिंग क्या हो जाता है, बच्चा सीखता है, बोलता है। अर्जित मतलब जिसको हम लोग ग्रहण करते हैं। सामाजिक यानी जो समाज के अंतर्गत होता है। परंपरा यानी कि परंपरा जो रीति रिवाज के अंतर्गत आ रहा है। अनुकरण मतलब सुन सुन कर। और लास्ट का होता है परिवर्तनशील, जैसा जैसा देश वैसा उसके अकॉर्डिंग हम लोग बोलते हैं। सो माय डियर स्टूडेंट, जैसे कि आज हम लोगों ने देखा भाषा का अर्थ के बारे में, तो मैं फिर से आपको बता देता हूँ, भाषा भाषा वह माध्यम होता है जिसके द्वारा हम अपने विचार को क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं। यानी कि किसके, एक दूसरे के समक्ष हम लोग भाषा का क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं। यानी कि भाषा के द्वारा ही हमारा क्या है, जीवन पूर्ण रूप से संभव होता है। अगर हमारे पास भाषा की जानकारी ना होती है तो हमारा जीवन क्या हो जाता है, एक मृत पशु के समान होता है। और भाषा की जो अगर उत्पत्ति की बात करते हैं तो ये संस्कृत के भाष धातु से बना हुआ है। और अगर परिभाषा की बात करते हैं तो बहुत सारे विद्वानों ने इसको निम्न प्रकार से परिभाषित किया, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ। और परिवर्त प्रकृति के बारे में अगर बात करते हैं तो इसकी प्रकृति मुख्यतः, अगर हम प्रकृति के अंतर्गत अगर हम लोग देखते हैं तो यह मुख्यतः छः प्रकार से मैंने आपको बताया। सो ये आज का हमारा जो क्लास था डीएलएड फर्स्ट ईयर वालों के लिए। So thank you, have a nice day.